हाँ जी, गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो बेटा आप सभी, ठीक हो? स्टूडेंट्स, हमारा चैप्टर सेकंड एडिशन चल रहा था, आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे। एक एक्सरसाइज हमारी रह गई थी 2.5, वर्ड प्रॉब्लम है इसमें, हम उसको सॉल्व करेंगे। तो स्टूडेंट्स लेट्स स्टार्ट। तो पहला जो हमारा क्वेश्चन है, जो स्टेटमेंट है, हम उसको पहले रीड करते हैं केयर केयरफुली कि उसमें दिया क्या गया। The cost, cost of a motorcycle is 42,850 rupees and the cost of scooter is 28,350 rupees. What is the total cost of the both vehicle? तो स्टूडेंट्स, पहले तो आपने क्या काम करना है कि केयरफुली स्टेटमेंट को आपने रीड करना है। आपने देखना है कि स्टेटमेंट में दिया क्या गया है और हमसे पूछा क्या गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस स्टेटमेंट में हम देखते हैं the cost, cost of the motorcycle. एक तो हमें मोटरसाइकिल की कॉस्ट दी गई है एंड नेक्स्ट हमें क्या दी गई है, कॉस्ट ऑफ द स्कूटर. तो जब हम इनको सॉल्व करने लिखें करने के लिए लिखेंगे तो हमने देखो ये लाइन हमें यहीं से मिल रही है, वो cost of the motorcycle is equal to this and cost of the scooter is equal to this, और ये तो हमें गिवन है। अब हमसे पूछा क्या गया है, what is the total cost of the both vehicle. तो बताएँ कि total cost of the both vehicle कितनी होगी। तो स्टूडेंट्स, जब भी हमें टोटल देखो किस, किसी चीज़ का टोटल पूछा जाए, जैसे आपके पास दो पेंसिल एंड दो पेन हैं, ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपके पास आपसे पूछा जाए कि आपके पास टोटल कितने हैं, तो आप बोलोगे फोर। टोटल आपके पास फोर थिंग्स हैं ना, ठीक है। तो आपने क्या किया, प्लस, तो इसमें भी हमें क्या पूछा गया है, total cost of the both vehicle पूछी गई है, तो हम इसको भी क्या करेंगे, एडिशन। तो पहले हम लिखते हैं स्टूडेंट्स, देखो पहले जो हमारी लाइन आएगी वो क्या आएगी, cost of a motorcycle is equal to 4850। तो देखो स्टूडेंट्स, हमने ये लिख लिया cost of the motorcycle is equal to rupees forty two thousand eight hundred fifty and ऐसे ही हमने स्कूटर की लिख ली। और ये सिंबल आपने ये ध्यान से लिखना है स्टूडेंट्स, सिंबल आपने ज़रूर पुट करने हैं, इसका जो है हमारा मार्क्स कट हो, हो सकता है, ठीक है, हो नहीं सकता, होगा इसका मार्क्स कट, ओके। तो इसीलिए आपने ये सिंबल का बिल्कुल ध्यान रखना है, जो भी यूनिट है वो आपने साथ लिखनी है। तो अब हमें पूछा क्या गया था, कॉस्ट ऑफ बोथ व्हीकल्स, ठीक है, टोटल कॉस्ट पूछी गई थी हमने, तो हम लिख लेंगे टोटल कॉस्ट। तो टोटल कॉस्ट क्या है, टोटल का मतलब क्या है, हमने क्या करना है, इनको ऐड कर लेना है। ओके स्टूडेंट्स, तो हम क्या करेंगे, इनको ऐड कर लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो, तो ये रो में लिखे हुए हैं, हम इनको क्या करेंगे, अब कॉलम में लिख लेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, तो कॉलम में लिख के हम इनको क्या कर देंगे, एडिशन, ओके एडिशन कर देंगे और एडिशन के बाद जो हमारा आंसर आएगा वो ही टोटल कॉस्ट होगी इन दो व्हीकल्स की। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखो zero five plus five ten, one carry, eight plus one is nine, nine plus three is twelve, फिर one carry, three, three plus eight is eleven, फिर one carry, four plus one is five plus two is seven. तो जो टोटल कॉस्ट है टू व्हीकल की वो क्या है, seventy one thousand two hundred rupees. तो ठीक है स्टूडेंट्स, आपने ये सम, अ, जो आंसर आएगा उसको भी आपने बाहर निकाल के लिखना है विद सिंबल, जो भी यूनिट होगी वो आपने लिखनी है। I hope students ये आपको समझ में आया होगा। तो हम नेक्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं क्या है हमारे पास। तो देखो नेक्स्ट, अ, क्या है स्टेटमेंट हमारे पास, a factory manufacture seventy two thousand five hundred eighty four locks in the year two thousand sixteen. ठीक है स्टूडेंट्स, 2016 में किसी फैक्ट्री ने इतने लॉक्स हैं जो बनाए हैं seventy two thousand five hundred eighty four and thirty seven thousand eight hundred forty six locks in year two thousand seventeen. तो दो देखो 2016 में इतने लॉक बनाए एंड 2017 में इतने लॉक बनाए। गिवन हमें पता चल गया क्या है स्टूडेंट्स। ठीक है, factory manufacturers lock in year 2016 this and, ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट 2017 में दिस। तो ये तो हमारा गिवन हो गया। How many locks did the factory manufacturers in two year, तो वही बात आ गई, बताओ फैक्ट्री ने दो साल में कितने लॉक्स बनाए हैं। तो हम टोटल लॉक्स पता कर लेंगे, total locks manufactured by factory. ठीक है, तो हमने क्या कर लेना है, seventy two thousand five hundred eighty four plus three hundred, three thousand sorry thirty seven thousand eight hundred forty six. इन दोनों नंबर को हमने प्लस कर देना है, जो हमारा टोटल आएगा वो क्या आएगा, आंसर आ जाएगा कि कितने लॉक्स टू ईयर में किसी कंपनी ने या किसी फैक्ट्री ने बनाए हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स ये आपको समझ में आ गया होगा। आपने ये करना है, मैंने आपको समझा दिया। आपने अपनी फेयर नोटबुक पे जैसे मैंने समझाया है वैसे करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो थर्ड देखते हैं। During a census it was found that there were two lakh thirty four thousand seven hundred eighty six में। तो जो जनगणना है उसमें पता चला कि किसी सिटी की या किसी शहर की जो जनसंख्या है उसमें two lakh thirty four thousand and seven hundred eighty six तो जो है वो मेल्स हैं and one lakh ninety three thousand eight hundred seventy seven female हैं। तो स्टूडेंट्स गिवन हमें क्या है, number of males and number of females. तो पता क्या करना है, find the total population of the town. तो टोटल पॉपुलेशन ऑफ टाउन क्या करेंगे स्टूडेंट्स, प्लस करेंगे। ओके, एडिशन कर देंगे किन दो नंबर्स की, इन दो नंबर्स की। Okay, number of males plus number of females, तो हमें टोटल पॉपुलेशन पता चल जाएगी। ओके, तो देखो स्टूडेंट्स इस बात में भी आप ध्यान रखो, आपने जो सेकंड क्वेश्चन है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, ये तो ईयर बताए गए हैं, ठीक है, 2017 एंड 2016, इनको नहीं आपने प्लस करने लग जाना, आपने नंबर ऑफ लॉक्स, ठीक है, इनको प्लस करना है। ओके स्टूडेंट्स, इनको आपने प्लस करना है, ना कि ईयर्स को प्लस करने बैठ जाना है। ठीक है बेटा, ध्यान से काम करना है। ओके, तो जो नेक्स्ट है हमारे पास, ये आप कर लोगे स्टूडेंट्स। क्या करना है, number of males is equal to this, number of female is equal to this, total population of the town, male, number of males plus number of female, इन दोनों का प्लस करके जो आंसर आएगा उसको आपने लिख देना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो देखते हैं नेक्स्ट हमारे क्या क्या है, a number exceeded exceeds eight lakh seventy six thousand five hundred forty three by twelve thousand three hundred forty five, find the number.
तो स्टूडेंट्स हम इस सम को एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। देखो, हमारे पास कोई नंबर है, फॉर एग्जांपल हमारे पास एक नंबर है 200, वो एक्सीड कर रहा है, मतलब वो बढ़ रहा है बाय 50, कुछ भी लगा लो, ठीक है। एक नंबर है जो 50 बढ़ रहा है, तो बताओ वो नंबर कितना हो जाएगा। तो आपने सिंपल कुछ नहीं करना, 200 प्लस 50, मतलब कि जो न्यू नंबर है हमारा वो 250 बन जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ऐसा ही हमारे पास जो ये है सम, ठीक है, एक नंबर है वो 12,345 बढ़ रहा है, तो फाइंड दी नंबर। तो आपने नेक्स्ट जो नंबर है वो पता करना है। तो क्या करना है, इन दोनों नंबर को क्या कर देना है, हमने ऐड कर देना है, और ऐड करके जो भी आंसर आएगा वो हमारा क्या होगा, न्यू नंबर होगा जो एक्सीड कर रहा है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, चलो हम इसको जो ये सम है हम इसको करके ही देख लेते हैं। तो number exceeds this number by this number. ठीक है स्टूडेंट, तो मैंने आपको क्या बताया कि इन दोनों नंबर को आपने क्या कर देना है, ऐड कर देना है। तो न्यू नंबर हमने फाइंड करना है, तो eight lakh seventy six thousand five hundred forty three. तो हम, मैंने ये आपको पहले बता दिया कि हमने राइट हैंड साइड से लिखना स्टार्ट कर देना है, क्योंकि देखो यहाँ कितने हैं, कितने डिजिट हैं, 6 डिजिट, यहाँ कितने हैं, 5 डिजिट। तो अगर हम इस तरफ से लिखना राइट, लेफ्ट हैंड साइड से स्टार्ट कर देंगे तो हमारा डेफिनेटली जो आंसर है वो गलत आएगा। ठीक है स्टूडेंट, तो आपने वंस प्लेस से स्टार्ट करना है लिखना, 5 4 3 2 एंड 1। तो अब हमने क्या करना है, इसको ऐड। ठीक है स्टूडेंट्स, 8 8 8 8 8 8। वाह, देखो आंसर क्या कितना सुंदर आया है। ठीक है student, eight lakh eighty eight thousand eight hundred eighty eight. तो जो नया नंबर है हमारा वो ये आएगा। ठीक है स्टूडेंट, जो एक्सीड करके नंबर हमारा आएगा वो ये आएगा। ओके, आई होप स्टूडेंट्स आपको ये समझ में आ गया होगा सारी एक्सरसाइज। आपने ये चारों सम्स अपनी फेयर नोटबुक पे नीट एंड क्लीन करने हैं। तो आज के लिए स्टूडेंट्स इतना ही, फिर मिलते हैं। Thank you.